जैसे आले इकवाल साहब जो डिप्टी मेर बने हैं तो ऐसा साफ़तर पर दिखता है कि चाहे गुजरात के चुना हो या उसके पहले दिल्ली के चुना हो उसमें आमादमी पार्टी ने रणिती के रूप में ऐसे मुद्दों पर बोलने से खुद को दूर रखा जिससे कि ये संदेश जाए कि ये मुस्लिमों के प्रती थोड़ी हमदर्दी रखते हैं या जिसको कोट अनकोट हम स्टेकलरिस्ट एजेंडा लेकर चलते हैं तो ये जो एक उनकी रणिती रही है उसके बाद आले इकवाल को डिप्टी मेर बनाना क्या यह दिखाता है कि वो इस बात को लेकर चिंतित हुएं कि दिल्ली में जो आम तरपर मुस्लिम इलाके हैं वहाँ पर कॉंग्रेस को वोट मिलें और आगी की चुनावी राजनिती के लिए उन्होंने थोड़ा अपने रुख में बदलाव किया और वह दिखाना चाह रहे हैं कि नहीं हम मुस्लिमों के प्रती गर चुनाओं तो गोट हो एक इसलिए यह कहना जो है कि मुसल्मानों और मिलें और यहD you हुँ कि कॉंग्रेस को वोट मिले हैं और ज्यादा चुना होगा तो वोट और बिक्रेंगे और ज्यादा वोट को लोग कोई पार्टी ले आ सकती है इसका यह मानना कि विधान सभा चुनाओं में भी इसी तरीके से मुस्लिम मद्दाता वहवार करेंगे यह नादा नहीं होग तो अलग तरीके से लोग सोच सकते हैं तो मैं इससे कार नहीं करना हूँ कि मद्दाता हर चुनाओं में हैं अपने तरीके से सोचता है और फिर नए सरी सरी से वोट देने का निड़णे लेता है तो मुसलमान वोट के बारे में तो मेरा ये पक्का मौनना है औरOOOO है जहां त का सवाल करता हूँ, क्या आमाद्मी पार्टी एंटी मुसलिम है, क्या आमाद्मी पार्टी एक मुसल्मान विरोधी पार्टी है, अगर वो एक मुसल्मान विरोधी पार्टी है, तो इस बात को सामने रखा जाए, किस मुद्दे पर हम चुप रहेंगे, किस मुद्दे पर हम कि आमाद्मी पार्टी के शासने में जो मुसल्मानों के अदिकारों का हनन हो बाए जान में पूझता हूँ को अगर इन सवालों का जबाब भी हाँ माणलों अद्व माद माध्नी पार्टी एक मुसल्मान विरूदी पार्टी लेकिन ऐसा इप ऐसी बात नहीं है आंप मौसलमानों के जबर्द समर्सान से ही आद्व अपने इस मुकाम पर पहुंची है इस मुकाम पर वो आज तक है वो जो सेकुलर जीवियों का एक बहुत चोटा सा तबका है जो पूरी तरीके से कॉंग्रेस का खेल खेल रहा है वो रहुल गांदी को उसने अपना मसीहा मान लिया और वो इस बात को कहने में सब कोई संकोच भी नहीं रहा है और रहुल गांदी को अपना मसीहा उन्होंने माल लिया है और वो पूरी तरह कॉंग्रेस के पक्ष में खड़े हुए तो मैं तो एक दो मित्र जो मेरे मिलते हैं और मुस्टाश करते हैं तो मैं उनसे कहता हूं कि अगर आमादनी पार्टी ना होती तो 2013 मे खड़े हैं भाजपा दिल्ली में सत्ता में आ गई होती है और आज तक भाजपा ही दिल्ली पे शासन कर रही होती कॉंग्रेस के मित्रों से कहता हूं कि छोटी जी कागच की परची भी लिखके दे देंगे अगले चुनाव में हम गारंटी लेते हैं कि हम भाजपा को हरा द इसका सबसे बहुत चैसे तुधारण है इसमें सौनिया गांदी ने ये कहा था दोजार चौनाव से पहले दिल्ली की जहां मज्जित के शाही इमाम से मिलकर कि सारे सेकुलर वोट एक जुट हो जा है या मनमौ सिंग ने कहा था कि भारत के संसादनों पर पहला अधिकार अलग संच्छुपों का है ये उनके सबसे ज़्यादा बहुत चैसे तुधारण है इस प्रकार का सेकुलरिज्म पूरी दरीगे से फिट चुका है ये जवाला लह करती थी कि वो हिंदू समाज को नित्रत दें भिखु पारेख ने अपने आर्टिकल में साफ को पर लिखा है कि उन्निस सो बावन और सप्तावन की जो कॉंग्रेस थी उन सरकारों की आदम शवी ये थी कि वो लोग हिंदू के समर्थन से बनी सरकार है वो लोग जब को हिंदू का हिंदू की हमदर्दी और हिंदू उनको सप्ता में बैठाने के लिए राजी थे तभी वह देश में मुसल्मानों का कुछ हित कर पाए यह जो पुरी प्यसिस है कि जो संख्यक राजनीती है वो राजनीती अब भशंख्यक राजनीती के वकाबले ज्यादा समर्थन करने योग है और बहुत राजनीती की कीमत पर समर्थन किया चाहिए इस प्रकार का जोकिम बुद्ड़ीजी भी तो अठा सकते हैं उनको तो अपने घर नहीं आप उनको थो समी या कि किसी भी देश की राजनीत में अगर आपको सफल होना है तो बिना अल्व संख्यक विरोधी हुए उस देश के जो बहुत संख्यक मत दाता है उनकी राजनीतिक हमदर्दी आपको जीतनी पड़े हैं कोई भी पार्टी हो उसको यही करना होगा कांग्रेस भी तो यही कर तो वो तो सभी लोग यह खेल खेल रहे हैं उसमें आप आम आदमी पार्टी को कॉर्णर में खिस्टा के उसकी उपर हमला करना चाहें वो तो सीधा दिख रहा है कि भारती अलता पार्टी की जो जो कारणीतियां है यानि बारती अलता पार्टी की रोज-मर्णा की राजिएमें जो हतकंडे हैं और उसकी दूरगामी जो जो लड़नीती है उसको अगर कोई पार्टी सुचंतित रूप से मकाबल उसका मकाबला करती है उसके खिलाब योजना बनाती है उसको कदम बकदम तककर देती है और कि उसको शिकस्त की देती है उसके हत्रेंडेवाजी की सामने जुकती नहीं है जैसा कि नगर महापालगा के चुपनाव में हमने देखा उसके सामने जुकती नहीं है तो वह एक आम आदमी पार्टी